नमस्कार, R K classes YouTube channel में आपका स्वागत है। आइए हम लोग math के महत्वपूर्ण पाँच क्वेश्चन देख लेते हैं जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुँचे और आप एक भी वीडियो मिस ना कर पाओ। तो आइए फर्स्ट क्वेश्चन से चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम 25 सम संख्याओं का योग बताइए। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन बहुत आसान होते हैं, बस फॉर्मूले बेस होते हैं। आइए देख लेते हैं। सम संख्या बोला है तो इसका फॉर्मूला होता है n into n plus one, n into n plus one. आप इसी पर बैठा करके आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए तो एन का मान कितना लेंगे, 25 लेंगे, आप 25 बैठाएंगे और यहाँ पे 25 देंगे और एक है तो 25 और एक कितना हो गया 26। आप 25 गुने आप 26 करेंगे तो आपका आंसर आएगा 650। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है जो कि स्टूडेंट लोग नहीं बना पाते हैं। तो आइए इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आप जितनी संख्या पूछे ना उससे एक आप बढ़ा दीजिए और गुना कर दीजिए। देखिए 25 सम संख्या पूछा है तो 25 तो रहने देंगे, लेकिन इसमें एक प्लस कर देंगे 26 से, मतलब जितना पूछेगा उससे गुना करेंगे किससे, एक इसमें बढ़ा के तो 26 नहीं 25 गुना 26 करेंगे आपका आंसर 650 आएगा। ठीक है, अगला चलते हैं। अगला है प्रथम 20 विषम संख्याओं का योग। देखिए पिछले क्वेश्चन में क्या था, सम संख्या पूछ रहा था, इसमें क्या पूछा है कि विषम संख्याओं का योग बताइए। तो उससे भी आसान ये है, इससे मतलब कि देखिए इसका फॉर्मूला होता है एन स्क्वायर, ओनली क्या है एन स्क्वायर, उसमें क्या था तो n into n plus one, इसमें क्या है तो एन स्क्वायर, मतलब जितनी भी संख्या रहेगा उसका आप स्क्वायर कर देंगे। तो एन का मान कितना लेंगे, 20 लेंगे, 20 का स्क्वायर कितना होगा, 20 का स्क्वायर होगा 400। तो देखिए ऑप्शन नंबर कौन मैच किया है, ऑप्शन नंबर इसमें मैच नहीं किया है, यही डायरेक्ट आंसर दे दिया है। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा उसका, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, 20 का स्क्वायर। ऐसे अगर इसको गुना कर दे तो 400 आता। ठीक है, याद रखेंगे कि विषम संख्याओं का योग पूछेगा तो एन स्क्वायर और सम संख्याओं का योग पूछेगा तो n into n plus one. ठीक है, अगला ये देखते हैं क्वेश्चन नंबर अगला होगा प्रथम चार विषम संख्याओं का योग। देखिए प्रथम चार विषम संख्याओं का योग ये पूछ रहा है, विषम संख्या फिर पूछा है विषम संख्या कितना, तो चार चार, तो एन स्क्वायर करेंगे इसको कितना, चार का स्क्वायर करेंगे, चार का स्क्वायर करेंगे कितना होता है सोलह, इसका आंसर कितना होगा तो सोलह होगा। इसका कौन मैच किया है, है फिर ये सोलह नहीं दिया गया, यही दिया गया एन स्क्वायर, मतलब कि चार का स्क्वायर। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप इसको लॉन्ग नियम से भी बना सकते हैं। चार प्रथम विषम संख्या पूछा ना तो आप प्रथम से ले लीजिए तो हो जाएगा वन थ्री फाइव और सेवन, नहीं विषम संख्या है, विषम संख्या होता है कि जो दो से डिवाइड नहीं हो रहा है, ठीक है। आप इस सारे को जोड़ करेंगे, जोड़, जोड़ेंगे तो कितना आंसर आएगा, आपका आंसर सोलह आएगा, जो कि चार का स्क्वायर होता है, ठीक है। आइए अगला देखते हैं। अगला है निम्नलिखित अंकों के सेट का औसत बताइए। औसत पूछ रहा है। देखिए ये जो सेट दिया गया है सब, इसका औसत आपको बताना है। तो औसत बराबर क्या होता है कि जितनी भी संख्या दिया हुआ रहेगा आपको ऊपर में जोड़ करके कुल संख्या आपको लिख देना है। ऊपर में जितनी भी संख्या आपको दिया हुआ रहेगा उसको जोड़ करके लिख देना है, और नीचे जितनी संख्या रहेगा ना उससे आप डिवाइड कर देंगे, ठीक है। जितनी संख्या रहेगा उससे आप डिवाइड कर देंगे। तो अपनाइए ये फॉर्मूला, आप सारे को ऐड करेंगे दो सौ बत्तीस, एक सौ उनचास, दो सौ आठ, तीन सौ एक, तीन सौ निन्यानवे और चार सौ पंद्रह, सारे को आप ऐड करेंगे तो आपका आंसर आएगा सत्रह सौ चार, सत्रह सौ चार। और डिवाइड आप किससे करेंगे तो जितनी संख्या है एक दो तीन चार पाँच छः, आप छः से डिवाइड करेंगे। आप इसको डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर दो सौ चौरासी आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी में कितना, तो दो सौ चौरासी। कुछ नहीं करेंगे, जितनी भी संख्या दिया हुआ रहेगा उसको ऊपर में ऐड करके कुल संख्या लिख देना है, और जितना संख्या है उसको काउंट करके उससे डिवाइड कर देंगे। तो जोड़े थे तो कितना आया सत्रह सौ चार, और कुल संख्या कितना है तो छः, कुल संख्या कितने है तो छः। आप इसको सिंपली काटेंगे तो दो सौ चौरासी आएगा, जो ऑप्शन नंबर बी में है। आइए अगला चलते हैं। अगला में है नीचे पाई चार्ट का ये प्रॉब्लम है, ये लगभग लगभग एग्जामों में पूछा जाता है। आइए देख लेते हैं। <clears throat> नीचे दिए गए पाई चार्ट का एक प्रकाशक द्वारा पुस्तक मुद्रण खर्च को दर्शाता है। आप इसको निकालिए। मुद्रण की लागत कितना है सत्रह हज़ार पाँच सौ। मुद्रण की लागत सत्रह हज़ार पाँच सौ, सत्रह हज़ार पाँच सौ किसके बराबर हो जाएगा तो मुद्रण की लागत है। मुद्रण कहाँ है, पैंतीस परसेंट के बराबर हो जाएगा कितना सत्रह हज़ार पाँच सौ। तो हमको पूछा क्या है कि रॉयल्टी बताइए, तो रॉयल्टी कितना है, देखिए यहाँ पाई चार्ट में पंद्रह है, तो ये पंद्रह परसेंट के बराबर हमको मांग रहा है कि पैंतीस परसेंट बराबर कितना है तो सत्रह हज़ार पाँच सौ, तो हमको पंद्रह परसेंट का वैल्यू दीजिए। आप इसको काटा पीटा कीजिए, वही आपका आंसर आएगा। देखिए इसको फाइव से काटेंगे तो थ्री टाइम में कट जाएगा, इसको फाइव से काटेंगे तो सेवन टाइम में कट जाएगा। आइए नेक्स्ट स्लाइड लेते हैं जरी। ए, कितना था, ए, सॉरी सत्रह हज़ार पाँच सौ था यहाँ पे, और यहाँ पे था सेवन से आप काटे थे, यहाँ थ्री था। आप इसको सेवन से काटेंगे ऊपर वाले का तो कितना टाइम में कट जाएगा, सात दूना चौदह और पच्चीस पच्चीस, मतलब पच्चीस सौ में कट जाएगा। तो पच्चीस सौ और गुना करेंगे आप कितना, ये तीन, तो आपका आंसर कितना आएगा पचहत्तर सौ आपका आंसर आएगा। आपका आंसर पचहत्तर सौ आएगा। जो ऑप्शन नंबर कौन मैच किया है देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा बी हो जाएगा पचहत्तर सौ, बी इसका राइट आंसर होगा। Thank you for watching. पढ़िए, मस्त रहिए, खुश रहिए।